आचार्य के अभिशेग का विदान नारज जी कहते हैं महर्शियों अब मैं आचार्य के अभिशेग का वर्णन करूंगा जिसे पुत्र अत्वा पुत्रो पमश्रद्धा लुशिस संपादित कर सकता है इस अभिशेग से साधक सिध्धी का भागी होता है और रोगी रोग से मुक्त हो जाता है राजा को राज्य और इस्त्री को पुत्र की प्राप्ती होती है इससे अंतह करण के मल का नाश होता है मिट्टी के बहुत से घड़ों में उत्तम रत्न रखकर एक स्थान पर स्थापित करें पहले एक घड़ा बीच में रखें फिर उसके चारों और घट स्थापित करें इस तरह एक सहस्र या एक सव आवरिती में उन सब की स्थापना करें फिर मंडप के भीतर कमलाकर मंडल में पूर्व और इशान कोण के मध्यभाग में पीठ या सिहासन पर भगवान विश्णों को इस्थापित करके पुत्र एवन साधक आधी का सकली करण करें तगनंतर सेश्य या पुत्र भगवत्त पूजन पूर्वक गुरु की अर्चना करके उन कलशों के जल से उनका अभिशेक करें उस समय गीत वाद्य का उत्सव होता रहे फिर योग पीठ आधी गुरु को अर्पित कर दें और प्रात्ना करें गुरुदेव आप हम सब मनुश्यों को करपा पुरुवक अनुग्रहित करें गुरु भी उनको समय दिख्षा के अनुकूल आचार का उपदेश दें इससे गुरु और साधक भी संपूर्ण मनोरतों के भागी होते हैं मंत्र साधन विधी सर्वतो भदरादी मंडलों के लक्षन नारज्जी कहते हैं मुनिवरों साधक को चाहिए कि वो देव मंदिरादी में मंत्र की साधना करें घर के भीतर शुद्ध भूमी पर मंडल में परमेश्वर स्रीहरी का विशेस पूजन करके चौकोर शेत्र में मंडलादी की रचना करें 256 कोष्टों में सर्वतो भदर मंडल लिखें करम ये है कि पुर्व से पस्चिम की ओर तथा उत्तर से दक्षिन की ओर बराबर 17 रेखाएं खीचें ऐसा करने से 256 कोष्ट हो जाएंगे उनमें से बीच के 36 कोष्टों को एक करके उनके द्वारा कमल बनावें अत्वाव से कमल का शेत्र निश्चित करें इस कमल शेत्र के बाहर चारों ओर की एक एक पंक्ती को मिटा कर उसके द्वारा पीठ की कल पना करें अत्वाव से पीठ समझें फिर पीठ से भी बाहर की दो दो पंक्तियों का मारजन करके उनके द्वारा विथे की कल पना करें पिर चारों दिशाओं में द्वार निर्मान करें पुर्वोक्त पद्म शेत्र में सब और बाहर के बारवे भाग को छोड़ दें तथा सर्व मध्य स्थान पर सूत्र रखकर पद्म निर्मान के लिए विभाग पुर्वक समान अंतर रखते हुए सूत घुमा कर तीन वृत्त बनावें इस तरह उस चाकोर शेत्र को वर्तुल गोल बना दें इन तीनों में से प्रथम तो करनिका का शेत्र है दूसरा केसर का शेत्र है और तीसरा दलसंधियों का शेत्र है शेस चौथा अंश दलागर भाग का इस्थान हैं कोण सुत्रों को फैला कर कोण से दिशा के मध्य भाग तक ले जाएं तथा केसर के अगर भाग में सूत रखकर दल संधियों को चिनित करें फिर सूत गिराकर अश्ट दलों का निर्मान करें दलों के मध्य तक अंतराल का जो मान है उसे मध्य में रखकर उसे दलागर को घुमावें तदनंतर उसके भी अगर भाग को घुमावें उनके अंतराल मान को उनके पार्शो भाग में रखकर बाईय क्रम से एक एक दल में दो दो केसरों का उल्लेक करें ये सामान्यतह कमल का चिन्न है अब द्वादश दल कमल का वर्णन किया जाता है करनिकार धमान से पूर्व दिशा की उर सूत रखकर क्रमशा सब और घुमावे उसके पार्शो भाग में भ्रमन योग से 6 कुंडलियां होंगी और 12 मत्स चिन्न होंगे उनके द्वारा 12 दल कमल संपन होगा पंच दल आधी की सिद्धी के लिए भी इसी प्रकार मत्स चिन्नों से कमल बनाकर आकाश रेखा से बाहर जो पीठ भाग है वहां के कोश्टों को को इस पीठ के पायों के रूप में कल्पित करें अब सिष्ट जो चारों दिशाओं में दो दो जोड़े अर्थात चार-चार कोस्टक हैं उनसब को मिटा दें वह पीठ के पाटे हैं पीठ के बाहर चारों दिशाओं की दो दो पंक्तियों को विथी मार्ग के लिए सर्वता लुप्त कर दें, मिटा दें, तदनंतर चारों दिशाओं में चार द्वारों की कलपना करें, विथी के बाहर जो दो पंक्तियां शेस हैं, उसमें से भीतर वाली पंक्ति के मध्यवर्ती दो दो कोष्ट और बाहर वाली उपशोभाई स्थान बनाएं। उपशोभाओं की संख्या भी उतनी ही बताई गई है जितनी की शोभाओं की। इस प्रकार 16-16 कोश्टों से बनने वाले 256 कोश्ट वाले मंडल का वर्णन हुआ। इसी तरह दूसरे मंडल भी बन सकते हैं। मंडल में 12 अंगुल का कमल शेत्र होता है। दो हाथ के मंडल में कमल का इस्थान एक हाथ लंबा चवड़ा होता है। तदनुसार वृद्धी करके द्वार आधी के साथ मंडल की रचना करें। दो हाथ का पीठ रहित चतुरस्त मंडल हो तो उसमें चक्राकार कमल चक्राब्ज का निर्मान करें। नौ अंगुलों का पदमार्ध कहा गया है। तीन अंगुलों की नाभी मानी गई है। आठ अंगुलों के अरे बनावे और चार अंगुलों की नेमी। शेत्रक तीन भाग करके फिर भीतर से प्रत्यक के दो भाग करें। भीतर के जो पांच कोश्टक हैं उनको अरे या आरे बनाने के लिए आस्फालित, मारजित करके उसके उपर अरे अंकित करें। वे अरे इंदिवर के दलों की सी आकरीती वाले हुँँ अथवा मातुलिंग, दिजवरा, निम्मू के आकार के हुँँ या कमल दल के समान विस्तृत हुँँ अथवा अपने इच्छा के अनुसार उनकी आकरीती अंकित करें। अरो की संधियों के बीच में सूत रखकर उसे बाहर की नेमी तक ले जाएं और चारों और घुमावें अरे के मुलभाग को उसके संधे स्थान में सूत रखकर घुमावें और अरे के मध्ध में सुत्र इस्थापन करके उस मध्ध भाग के सब और समभाव से सूत को घुमावें इस तरह घुमाने से मातुलिंग के समान अर खाये खीचें ऐसा करने से 196 कोष्टक सिध्ध होंगे वे जो कोष्टक हैं उनमें से बीच के चार कोष्टों द्वारा भद्रमंडल लिखें उसके चारों और विथी के लिए स्थान छोड़ दें फिर संपूर्ण दिशाओं में कमल लिखें उन कमलों के चारों और विथी के के लिए एके कोष्ट का मार्जन् 가까श मद्ध के दो दो कोष्ट गरिवाभाग के लिए विलुप्त कर दें फिर बाहर के जो चार कोष्ट रहें उनमेंसे टीन गो शब्रमंड़ के बाहर ağल नाल या नम्ववाग मंडल कहते हैं उसकी नौ नाभियों में नवयूव स्वरूप श्रीहरी का पूजन करें 25 विवों का जो मंडल है वो विश्व व्यापी है अत्वा संपूर्ण रूपों में व्याप्त है 32 हाथ अत्वा कोष्ट वाले शेत्र को 32 से ही बराबर करके विभक्त कर दें अर्थात उपर से नीचे को 33 रेखाएं खीच कर उन पर 33 आड़ी रेखाएं खीचें इससे 1024 कोष्टक बनेंगे उनमें से बीच के 16 कोष्टों द्वारा भद्रमंडल की रचना करें फिर चारों और की एक एक पंक्ती छोड़ दें तत्पस्चात आठों दिशाओं में 16 कोष्टकों द्वारा आठ भद्रमंडल लिखें इसे भद्राश्टक की संग्या दी गई है उसके बाद की भी एक पंक्ती मिटा कर पुना पुरुवत 16 भद्रमंडल लिखें ददनंतर सब और की एक एक पंक्ती मिटा कर प्रतेक दिशा में तीन दिन के करम से बारह द्वारों की रचना करें बाहर के छै कोष्ट मिटा कर बीच के पार्शोभागू के चार मिटा दें फिर भीतर के चार और बाहर के दो कोष्ट शोभा के लिए मिटावें इसके बाद उपद्वार की सिध्धि के लिए भीतर के तीन और बाहर के पांच कोष्टों का मार जन करें, तत्पस्चात पुरुवत शोभा की कलपना करें, कोणों में बाहर के साथ और भीतर के तीन कोष्ट मिटा दें, इस प्रकार जो पंचिविन शती विहुमंडल तयार ह उता है, उसके भीतर की कमल करने का में परंब्रम परमात्मा का यजन करें, फिर पुरुवादी दिशाओं के कमलों में क्रमश वासुदेवाधी का पूजन करें, तत्पस्चात पुरुवती कमल पर भगवान वराह का पूजन करके क्रमश संपून अर्थात 25 विहों की पू करमश पूजन यग्य संपन होना चाहिए, परंतु सत्य का कथन है कि मुर्ति भेद से भगवान के व्यक्तित्व में भेद हो जाता है, अता सब का प्रथक प्रथक पूजन करना उचित है, 42 कोस्ट वाले मंडल को आड़ी रेखा द्वारा करमश विभक्त करें, पहले एक के साथ भाग करें, फिर प्रतेक के तीन तीन भाग और उसके भी दो दो भाग करें, इस प्रकार 1064 कोस्टक बनेंगे, बीच के 16 कोस्टों से कमल बनावें, पार्शो भाग में विथे की रचना करें, फिर आठ भद्र और विथी बनावें, ददनंतर 16 दल के कमल और विथे का तदनंतर 6-3 पंक्तियों से द्वार शोभा और उपशोभाएं बनेंगी। एक-एक दिशा में 4-4 शोभाएं और 3-3 द्वार होंगे। कोणों में प्रत्य पंक्ति के 5-5 कोश्ट छोड़ दें। वे कोण होंगे। इस तरह रचना करने पर सुन्दर अभिष्ट मंडल का निर्मान होता है।